गुड मॉर्निंग। चलो जी, टाइम वैल्यू ऑफ मनी किया हम लोगों ने, और कुछ भी अगर देखा जाए तो कुछ ऐसा किया नहीं कि जो आपको पता नहीं है, सब आपको पता था। अब दूसरा, बिना टाइम पास किए दूसरा टॉपिक लिख रहे हैं, और टॉपिक का नाम है कॉस्ट ऑफ कैपिटल। सर पूरा पढ़ाओगे कि आपकी केडी कैसे? कुछ नहीं पढ़ाने वाला हूं मैं, बस थोड़ा सा मुझे जो काम की चीज है ना वो समझो। है क्या सर कॉस्ट ऑफ कैपिटल और जरूरत कहां पड़ती है? सुनो ध्यान से। मान लो यह है कंपनी, कंपनी और कंपनी को किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाना होता है, प्रोजेक्ट, और अगर इस प्रोजेक्ट में जो पैसा लगाना है, जो इन्वेस्टमेंट करना है, इन्वेस्टमेंट वो कितना रुपए करना है सर? रुपीज वन लाख इन्वेस्टमेंट, ज्यादा नहीं, एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करना है। अगर हम इन्वेस्टमेंट कर देते तो हमारा ऐसा अनुमान है कि इससे रिटर्न मिलेगा हर साल। आप इसको आईआरआर बोला करते थे, और रिटर्न मिलेगा कितना? ट्वेल्व परसेंट पर एनम। ठीक है, तो साहब बारह परसेंट का आपको रिटर्न मिलने वाला है। कितना रुपए लगाना? सिर्फ एक लाख रुपए प्रोजेक्ट में लगाना, बारह परसेंट। सवाल यह है कि हमें प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो क्वेश्चन ये आता है कि एक लाख रुपए आएगा कहां से? सर बैंक में जमा है, तो बैंक में जमा है तो उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी तो कंसीडर करना पड़ेगा, क्योंकि अगर वो पैसा मैं बैंक से निकाल कर लगाता हूं तो वो जो मुझे इंटरेस्ट मिलने वाला था वो नहीं मिलेगा। और बैंक में तो रिस्क फ्री पर मिलता था और यहां तो रिस्क है। तो मैं कोई और बात करता हूं, कितना रुपया चाहिए? एक लाख। एक लाख रुपए आएगा कहां से? तो हम लोगों ने ये डिसाइड किया कि कुछ पैसे किससे ले लेते हैं? इक्विटी वालों से, और कुछ पैसे किससे ले लेते हैं? डेट वालों से। इक्विटी वालों से कितना रुपए ले रहे हैं हम लोग? साठ हजार रुपए, और डेट वालों से कितना रुपए ले रहे हैं? चालीस हजार रुपए। साठ हजार और चालीस हजार। इक्विटी वालों को जो देना पड़ेगा सर वो तो डिविडेंड होता है। बेटे डिविडेंड अपनी जगह ठीक है, अकाउंटिंग के हिसाब से डिविडेंड ठीक है, लेकिन अगर मैं फाइनेंस की बात करूं तो हम केई निकालते हैं। केई का मतलब cost of equity, share holder का एक्सपेक्टेशन, और जितना उनका एक्सपेक्टेशन होगा हम उसको पूरा करने की कोशिश करेंगे। डिविडेंड देना नहीं देना वो मैनेजमेंट की बात है। अभी हम सोच रहे हैं कि अगर हम इक्विटी शेयर होल्डर से पैसे लेते हैं साठ हजार रुपए, तो हम उनसे पूछ रहे हैं कि भैया कितना रिटर्न चाहते हैं, तो वो बताएंगे, हम पता करेंगे। सर कैसे पता होगा? बेटे पता तो आप ऐसे कर सकते हो कि यार अभी अगर ये इक्विटी शेयर होल्डर ये पैसा, ये पैसा बैंक में जमा कर दे रिस्क फ्री, तो मान लो छह परसेंट मिलता, ठीक है, तो वो हमसे जो चाहेगी वो छह परसेंट से ऊपर ही चाहेगी। और वो ये देखेंगे कि यार इस जो प्रोजेक्ट में आप पैसा लगा रहे हो कितना रिस्क है, इन सबको देखते हुए शेयर होल्डर, हम, हम सोच रहे हैं, शेयर होल्डर क्या सोचेंगे, हम सोच रहे हैं कि यार हमें शेयर होल्डर को कम से कम कितना पैसा देना चाहिए और हमने कितना रिटर्न देना चाहिए। और हमने डिसाइड किया कि यार इस साठ हजार पे हमें फोर्टीन परसेंट रिटर्न देना पड़ेगा। इसको बोलते हैं केई, फोर्टीन परसेंट। और जिन्हों से हम डिबेंचर होल्डर को तो इंटरेस्ट देना पड़ता है, इंटरेस्ट कितना, और इंटरेस्ट देना पड़ेगा इन लोगों को दस परसेंट। हालांकि टैक्स रेट दिया है और टैक्स रेट दिया हुआ है सिक्सटी परसेंट। बिल्कुल सिंपल सी सिचुएशन आपके सामने रखा है मैंने, और क्वेश्चन ये है whether project should be accepted or not. Simple, क्या हमें प्रोजेक्ट करना चाहिए? हालांकि ये फिर से मैं बोल रहा हूं साहब आपके लेवल का नहीं है, ये किस लेवल का है, सीए इंटर, पर इन सब की जरूरत मुझे पड़ने वाली है, इसलिए मैं ये सब कुछ करवा रहा हूं। बताइए प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? सिंपल सी बात है, बोलो कितना कमा रहे हो, बारह परसेंट, पर ये जो बारह परसेंट कमा रहे हो इधर कितना देना है, इधर देना है ना, वही गड़बड़ हो रहा है। इक्विटी वाले को चौदह परसेंट देना और डेट वाले को दस परसेंट देना। तो अब आपके मन में और एक ख्याल आएगा, सर पूरा पैसा डेट से ले लेते ना। बेटे पूरा पैसा डेट से ले तो लोगे, लेकिन कैपिटल स्ट्रक्चर पड़ा हुआ ना, अब मैं बहुत ज्यादा डीप में नहीं जा सकता, डीप में नहीं, मैं बहुत ज्यादा बैक फ्लैश में नहीं जा सकता कि कैपिटल स्ट्रक्चर याद करिए, सारा की सारा पैसा इक्विटी से ले लेते हो तो दिक्कत है, डेट लीवरेज याद कीजिए, तो वो सब कुछ याद नहीं करवा सकता मैं। उसके लिए तो आपको मेरी सीए इंटर की क्लास में आना पड़ेगा, जो कभी आप आना नहीं चाहोगे।
तो चलो ठीक है, छोड़ दो। साठ हजार हमने इस तरह से कैपिटल स्ट्रक्चर मेंटेन करके रखा है कि हमें यही चाहिए। अब सवाल यह है कि साहब हमें देना कितना है? देना सिंपल है, साठ हजार पे चौदह परसेंट देना है और चालीस हजार पे दस परसेंट देना। हमने कहा ये नहीं, टोटल मिलाकर कितना देना है यार, खत्म करो ये, क्या साठ हजार पे इतना, एक लाख पे कितना देना, बस बात खत्म। एक लाख पर जितना देना है उसको बोलते हैं overall cost of capital, K O। अच्छा सर, के ओ बोलते, और क्या नाम है, और क्या नाम है, और क्या नाम है, सोचो सोचो सोचो, हाँ weighted average cost of capital भी बोलते हैं, बस वही मैं सिखा रहा हूं यहाँ कॉस्ट ऑफ कैपिटल। और फिर अगर यहां निकल गया तो उसके हिसाब से मैं डिसाइड करूंगा कि मुझे प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अब एक बात है सर, चालीस हजार पे दस परसेंट इंटरेस्ट मतलब चार हजार रुपये इंटरेस्ट का जाएगा, चार हजार जाएगा, पर क्या इंटरेस्ट पे टैक्स सेविंग होता है? यस, it means साठ हजार पे जो चौदह परसेंट देते हैं कंपनी उसको एक्सपेंसेस में नहीं दिखा सकती है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, लेकिन जो इंटरेस्ट जा रहा है कंपनी उसको एक्सपेंसेस में दिखाएगी और एक्सपेंसेस बढ़ने की वजह से टैक्स भी तो बचेगा। यस, तो अब हमें क्या निकालना पड़ेगा? हमें निकालना पड़ेगा ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल। इसी को मैं क्या बोल रहा हूं, कॉस्ट ऑफ कैपिटल। तो चलो निकालते हैं सर, हमें निकालना है ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल, या इसी को क्या बोलते हैं हम, weighted average cost of capital, WACC बोलते थे। तो बताओ केई कितना है? सर लिखा है फोर्टीन परसेंट। केडी कैसे निकालते हैं? केडी ऐसे निकालते I one minus tax. I का मतलब rate of interest, rate of interest कितना? रेट ऑफ इंटरेस्ट है साहब ten percent, ten one minus tax का रेट कितना है? टैक्स का साठ परसेंट कुछ ज़्यादा नहीं होगा है क्या सर? ना इसको चालीस परसेंट करो, ये लो चेंज कर दिया है, पता लगा चालीस परसेंट के साठ परसेंट बहुत होता है, चालीस परसेंट भी बहुत होता है, पर ठीक है चलेगा। जीरो पॉइंट फोर तो ये आ गया सिक्स परसेंट। तो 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 इक्विटी वालों को कितना देना फोर्टीन परसेंट और डेट वाले को कितना देना सिक्स परसेंट। तो क्या क्यू निकल सकता है? यस, K O is equal to साठ हजार पे देना है फोर्टीन प्लस और कितना भाई, और कितना के डी, मतलब चालीस हजार पे नेट कॉस्ट जा रहा है मेरा छः, तो ये टोटल इंटरेस्ट हो जाएगा। परसेंटेज नहीं लगा रहा हूँ क्योंकि मैं इंटू हंड्रेड भी नहीं लगाऊंगा। और साठ और चालीस कितना हो गया, एक लाख, तो एक लाख पे कितना कॉस्ट पड़ा। मेरी बात समझा, अगर आप यहाँ परसेंटेज लगाओगे तो फिर इंटू हंड्रेड करना पड़ेगा, मैं इंटू हंड्रेड नहीं करूँ, मैं सीधा निकाल रहा हूँ। This is W S C C. Check करते कितना आ रहा, साठ हज़ार इंटू चौदह एम प्लस चालीस हज़ार इंटू छः M plus M R C divided by एक लाख, तो आंसर आ रहा है टेन पॉइंट एट परसेंट। या तो आप इसको ऐसे भी कर सकते थे, आर सर कैसे कर सकते थे, K O is equal to weight sixty thousand forty thousand, तो वेट समझ, इसका वेट कितना है साठ परसेंट, इसको हम क्या बोलते हैं पॉइंट सिक्स, तो zero point six into fourteen plus zero point four zero into six, answer कितना आएगा, answer ten point eight percent. This is weighted average cost of capital, जरूरत पड़ेगी इसकी। और यहां हम लिख देंगे, बताओ W S C C weighted average cost of capital कितना है, टेन पॉइंट एट परसेंट। तो साहब हमें देना कितना है, हमें देना टेन पॉइंट एट परसेंट, पर कमाओगे कितना है ट्वेल्व परसेंट। क्या प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करोगे? यस। It means ये जो है ना, ये बड़े काम की चीज है साहब, इसके हिसाब से हमें डिसीजन लेना पड़ता है कि हमें प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। एक्चुअल में जितना यहां हमको देना है, जितना मेरा कैपिटल का कॉस्ट है, कम से कम उतनी तो कमाई होना चाहिए। तो यहां क्या जाएगा, प्रोजेक्ट शुड बी एक्सेप्टेड। इसको क्या बोलते हैं, रिटर्न। रिटर्न को क्या बोलते हैं, I R R. I R R is more than cost of capital, return should be accept, sorry project should be accepted, that's it. तो ये था कॉस्ट ऑफ कैपिटल। थोड़ा हल्का सा नॉलेज दे रहा हूँ, बहुत सारा थ्योरी मैं बिल्कुल लिखवाने के पक्ष में नहीं हूँ। क्यों लिखवाने के पक्ष में नहीं हूँ, ये आपके सिलेबस का नहीं है, पर इसकी ज़रूरत है आगे। ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में आई। अब आगे बढ़ रहे और लिख रहा है point number three, concept of NPV.
क्या एनपीवी पहले पढ़ा हुआ है? हाँ सर, अच्छे से पढ़ा हुआ है, यस। क्या होता है एनपीवी सर? पीवीसीआई माइनस पीवीसीओ, और हमने कैपिटल बजटिंग करके आ रहा है, बिल्कुल सही। पर ना जब मैं मर्जर करवाता हूँ, मर्जर एक चैप्टर उसके लिए सब कुछ करवा रहा हूँ, जब मैं मर्जर करवाता हूँ तो बच्चे अजीब अजीब सी बातें करने लगते हैं, ठीक है। अब सर अजीब अजीब सी बातें क्या करते हैं पता नहीं, उनका थोड़ा सा सीए इंटर लेवल पे थोड़ा सा होल्ड, मैं सभी बच्चों की बात नहीं कर रहा हूँ, एक्चुअली इंटरेस्ट माइनस होगा नहीं होगा, ये बहुत बड़ी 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 बातें होती है, इसलिए मैं यहाँ सीधा सीधा एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ और उस एग्जाम्पल से बात समझने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं फिर से बोल रहा हूँ, यहाँ मैं कुछ लिखवाऊंगा नहीं, क्योंकि सिर्फ मैं हल्का हल्का सा नॉलेज देते हुए चल रहा हूँ आपको। एग्जाम्पल फिर से वही ले लेते ना यार, ये क्या है सर? ये है कंपनी, ठीक है, ओके सर। और ये क्या कर रहा है? ये किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा है। प्रोजेक्ट कितना रुपए लगाया जा रहा है? एक लाख रुपए लगा रहा है। इसको बोलते हैं investment, initial investment. Initial investment. तो हमारा ये अनुमान है कि हम प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हैं किसी एक प्रोजेक्ट में, और उसमें आज जो पैसा लग रहा है वो कितना लग रहा है? एक लाख। और एक चीज का हमने एस्टिमेशन लगाया कि जिस प्रोजेक्ट में हम पैसा लगा रहे हैं वो कितने साल तक चलेगा, वो तीन साल तक चलेगा, और तीन साल तक चलेगा और पैसा आएगा कैश इनफ्लो, क्योंकि प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हो, कैश इनफ्लोस फर्स्ट ईयर में आएगा रुपीज फिफ्टी थाउजेंड, सेकेंड ईयर में कैश इनफ्लोस रुपीज फोर्टी थाउजेंड और थर्ड ईयर में कैश इनफ्लोस रुपीज सिक्सटी थाउजेंड। बस तीन साल का प्रोजेक्ट है। सर बिल्कुल अजीब सी बात है जी, बोलिए। मतलब प्रोजेक्ट में एक लाख रुपए लगाना है, ये बात समझ में आती है, पर जो पैसा आएगा आप बोल रहे हो कैश इनफ्लो, वो पहले साल में आएगा पचास हजार, दूसरे साल में आएगा चालीस हजार, तीसरे साल में आएगा साठ हजार। ये आप कैसे कह सकते हो ये बात कि पहले साल इतना आएगा, दूसरे साल इतना आएगा, तीसरे साल इतना आएगा? सोच कर देखो। तो बेटे मेरी बात समझाओ, क्या किसी भी चीज का अनुमान लगाया जा सकता है?
अनुमान लगाया जा सकता है मतलब मतलब क्या किसी भी बिजनेस में हम पैसा लगाते हैं तो हल्का सा हमें अनुमान लग सकता है कि कितने साल बिजनेस चलेगा और कितना कितना पैसा आएगा। सर बिल्कुल लग सकता है, पर यहाँ मतलब पक्का थोड़ी ना यार। मैंने कब कहा कि ये पक्का, ये एस्टिमेटेड है। हम कभी भी बिजनेस करते हैं वो कभी भी पक्का बेसिस पे नहीं करते, एस्टिमेटेड बेसिस पे करते हैं, और एस्टिमेटेड एस्टिमेशन लगभग वही होता है। सर कैसे कैसे पता लगा रहे हो, बस इतना बता दो बेटे। सुनो, ये पता ऐसे लगेगा या तो हमने पहले से ऐसा बिजनेस किया हुआ है, पहले से ये शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट है, पहले से किए हुए हैं, तो हमें आइडिया रहता है कि यार क्या क्या होगा करके, पहले से ये किया हुआ है, तो उसके हिसाब से जो पहले हुआ है वही आगे भी होगा लगभग, उसके हिसाब से हम अनुमान लगा लेते हैं। सर दूसरा, अगर हमने पहले बिजनेस नहीं किया तो हम रिसर्च करते, किसी और ने किया होगा साहब, उससे पता लगवा लो, वहां के डेटर से पता लगवाइए ये क्या होगा करके। कोई भी बिजनेस करने से पहले आप रिसर्च तो करते होगे, और उस रिसर्च से हमने अनुमान लगाया कि क्या होगा। और मैंने आपको पहले भी बोला है, क्या किसी भी चीज का आप एस्टिमेशन लगा सकते हो? यस। कैसे? मान लो कोई बच्चा अभी ट्वेल्थ में है, ट्वेल्थ में है, और मैं आपसे क्या पूछने वाला हूं, मैं पूछने वाला हूं बताइए ट्वेल्थ में उसका कितना परसेंटेज बनेगा। फिर से, कोई बच्चा ट्वेल्थ में है, ट्वेल्थ में और ट्वेल्थ में है, और मैं आपसे साहब ये पूछ रहा हूं कि बताइए उस बच्चे का कितना परसेंटेज बचेगा। बड़ी अजीब सी बात है सर, हम कैसे बता दें, पर मैं उसकी कुछ इंफॉर्मेशन दे रहा हूं ना, सुनो ना आप, कि उस बच्चे का नाइन्थ क्लास में आया था एटी परसेंट, टेंथ में आया था एटी टू परसेंट, इलेवेंथ में आया है सेवेंटी नाइन परसेंट और अभी ट्वेल्थ के एग्जाम दे रहा है, और मैं बोल रहा हूं उसका आने वाला है थर्टी थ्री परसेंट। बोलो मैं सही कि गलत? गलत गलत कर सर कैसे बोल सकते हो ट्वेल्थ का थर्टी थ्री परसेंट, सवाल ही पैदा नहीं होता। कितना आएगा सर? लगभग अस्सी। बेटे बिल्कुल, क्या अनु, आपने अनुमान लगाया? हाँ। किसको देखकर? पास्ट को देख के, यही तो किया है। याद करो जब आप इलेवेंथ या ट्वेल्थ में थे तो आप डेप्रिसिएशन निकालने का फॉर्मूला करते थे, cost of machine minus estimated scrap value divided by estimated life of machine. ये एस्टिमेशन क्या है? जब आप मशीन का आप स्क्रैप वैल्यू दस साल बाद की बता सकते हो, एस्टिमेटेड स्क्रैप वैल्यू, तो साहब ये तो तीन ही साल का प्रोजेक्ट है, इसमें क्यों नहीं बता सकते? ठीक है सर, मान गए सर कि हाँ, हमने अनुमान लगा लिया। ठीक है सर, यहां तक बात समझ में आ गई।
अब सवाल ये है कितने साल तक आएगा? तीन साल तक। कि पैसा कहां से आएगा? एक लाख। पैसा कहां से आएगा? तो पैसा वही ले लेता हूं। कुछ पैसा हमने किससे लिया? कुछ पैसा हमने लिया इक्विटी से, कितना रुपए? साठ हजार। और केई कितना था? चौदह परसेंट। और कुछ पैसा किससे उठाया? डेट से, कितना रुपए? चालीस हजार। और के केडी लिख दूं कि सीधा? यस, केडी कितना था? निकाला था ना यार, सिक्स परसेंट। ठीक है, यहां तक कोई प्रॉब्लम? ये पैसा उठाया तो इन दोनों का मिलाकर कॉस्ट, इन दोनों का मिलाकर कॉस्ट कितना पड़ा? कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना आया था साहब? Ten point eight percent, ten point eight percent. मतलब ऐसी बात है साहब कि आपको एक लाख पे हर साल देना पड़ेगा ten point eight percent, that's it. अब मैं क्या बोल रहा हूं, सुनो सुनो ध्यान से समझना। मैंने कहा दोनों को मिलाकर टेन पॉइंट एट परसेंट देना है। अब एक बात समझ रही, ये जो सर ये कैश इनफ्लो है, क्या इसमें से इंटरेस्ट माइनस हो चुका है? नहीं भाई नहीं। ये कैश इनफ्लो क्या है सर ये बता दो बेटे। जिस भी प्रोजेक्ट में आप पैसा लगा रहे हो तो माल बेचोगे, माल बेचने से सेल्स, तो सेल्स जो हो रहा है वो नहीं, सेल्स में से मटेरियल का खर्चा, एक्सपेंसेस वगैरह सब माइनस कर दीजिए, सब कुछ। और सब कुछ माइनस करने के बाद जो बचेगा उसको मैं क्या नाम दे रहा हूं? Cash inflow. बाकी डेप्रिसिएशन वगैरह माइनस करते प्लस करते वो अलग बात है, वो मैं यहां समझा भी नहीं सकता। कैश इनफ्लो का मतलब मेरी बात समझने की कोशिश करो, जिस भी प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा हूं उससे माल बेचोगे, उसमें मटेरियल वगैरह लेबर वगैरह का सब सारे एक्सपेंसेस माइनस कर दीजिए बिल्कुल, उसके बाद जो पैसा बचा उसको कैश इनफ्लो। लेकिन मैं फिर से बोल रहा हूं, इस कैश इनफ्लो जो आया है उसमें से ये इंटरेस्ट वगैरह माइनस नहीं हुआ है, इंटरेस्ट वगैरह अभी माइनस नहीं हुआ है। लिख दूं? हाँ सर, अच्छे अक्षरों में लिख लो, बच्चों का यही क्वेश्चन आता है बार बार। इंटरेस्ट अभी लेस नहीं हुआ है। ये जो कैश इनफ्लो है अभी तक इसमें से ये जो डेट से पैसा ले रहा हूं इसका इंटरेस्ट माइनस नहीं हुआ है। ठीक है, ओके सर।
तो सर इनसे क्या बात हो रही? अब मैं इनसे बात कर रहा हूँ, सुनो ना इक्विटी शेयर होल्डर, सुनो ना डिबेंचर्स। बोले बोलो क्या बोल रहा है? मैंने कहा सुनो, ये जो आप पैसे दे रहे हो, नो डाउट हम ये पूरा तो पैसा वापस करेंगे ही करेंगे, साथ में आपको हम 10.8% भी देंगे, जितना भी आपका पैसा बचते जाएगा हम उस पर बोले 10.8% देंगे। बोले ठीक है, अच्छी बात है। बोले हाँ पैसे कैसे दोगे? पूछा अच्छा ये बताओ पैसे कैसे दोगे? तो फिर कंपनी बता रही है, बोले जैसे जैसे पैसा आते जाएगा हम आपको वापस करते जाएंगे, बात खत्म। जैसे जैसे पैसे आते जाएगा हम वापस करते जाएंगे। बोले अच्छा, और उसके बाद 3 साल बाद हमारे पास कुछ बच गया तो फिर सोचेंगे हमको प्रोजेक्ट, हम अब सोच रहे हैं। अब देखो बेटे कंपनी सोच रही है, अच्छा ये पैसा आएगा और ये हमको देना है, और देने के बाद 3 साल बाद भी अगर कुछ बच जाएगा तो फिर सोचेंगे कि प्रोजेक्ट करना है कि नहीं करना। पहले ये तो निकाल लीजिए कुछ बचेगा कि नहीं बचेगा। अब हम तैयार हैं, और किस चीज़ के लिए तैयार हैं कि प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो हम अब देखते हैं कि पैसा बचेगा कि नहीं बचेगा। ठीक है, फिर से कितना वापस करना है, 1 लाख, साथ में क्या हमें इंटरेस्ट वगैरह भी, कॉस्ट भी माइनस करना है। ये कॉस्ट किसका है? ये कॉस्ट इक्विटी का भी है, ये कॉस्ट डेट का भी है। तैयार हूं? यस। इसको ऐसे कर लो, बहुत सारी मेथड है। मेथड नंबर 1, आराम से काम करेंगे। फर्स्ट ईयर एंड। अब सुनो, इसको मैं ऐसे बोल सकता हूँ, सीधा सीधा बोलूँ, ये एक लोन अमाउंट है 1 लाख लोन अमाउंट, और उस पर मुझे क्या देना है, इंटरेस्ट। चलेगा ना, कोई दिक्कत नहीं है। यस। तो अब फर्स्ट ईयर के एंड में लोन अमाउंट कितना हो गया, 1 लाख तो हमने लिया ही है, और उस पर इंटरेस्ट भी पकड़ लो कितना, 10.8%, तो इसको 1.108 कर सकते हैं। हाँ सर ये तो आपने सिखाया है ना, यस। तो विथ इंटरेस्ट कितना बचा, 1 लाख इंटू 1.108, तो सर ये बचा रुपीस 1,10,800।
मैं सीधा बैंक वाले की बात कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं बैंक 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 कितना देना है, ये मान लो बैंक है, बोले एक साल हो चुके, एक लाख तो ये है ही है, साथ में आपको 10.8% इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। तो एक साल बाद बोले हमारा जो पैसा है वो कितना हो गया, एक लाख दस हजार आठ सौ रुपए देना है। और आपने ये बोला था कि जैसे जैसे पैसा आएगा हम देते जाएंगे। बोले कुछ पैसा आया, मैंने कहा आया ना साहब, कैश इनफ्लोस। बोले कितना पैसा आया, मैंने कहा पैसा आया, पैसा आया, कितना पैसा आया, पचास हजार आया। बोले चलो दे दो हम लोगों को। मैंने कहा ठीक है, इसमें से ये लो भाई, जो पैसा आया मैंने आपको दे दिया पचास हजार। तो अभी भी रिमेनिंग अमाउंट कितना बचा है, एक लाख, एक लाख दस हजार आठ सौ माइनस पचास हजार, तो अभी बचा है रुपीस सिक्सटी थाउजेंड एट हंड्रेड। ये पैसा बचा है अभी भी। अभी भी मुझे बैंक वाले को साठ हजार आठ सौ रुपये देना। मैं बैंक बोल रहा हूं, आप समझना इक्विटी और डेट। ठीक है सर, सेकेंड ईयर में फर्स्ट ईयर हो गया, यस। अब बात करते हैं सेकेंड ईयर, ये आ गया सेकेंड ईयर। तो अब क्या करें, अब बात करते हैं लोन अमाउंट। बोलो कितना बचा था सर, ये बचा था रुपये सिक्सटी थाउजेंड आठ सौ, और दूसरे साल के एंड में वन पॉइंट वन जीरो एट कर ले, क्योंकि इंटरेस्ट तो अब इसी पे लगेगा। तो सर अब बचा है rupees six seven three six six, point को इग्नोर कर रहा हूं। फिर आ गया डेट और इक्विटी, बोले सेकेंड ईयर का एंड हो चुका है, हमने कहा हाँ। बोले कुछ आया क्या, मैंने कहा आया तो पैसा, कितना आया, चालीस हजार आया। तो बोले चलो वापस करो, मैंने कहा ठीक है, माइनस कैश इनफ्लो, और हमने कितना दे दिया, हमने कहा ये लो जी आपका चालीस हजार भी रख लीजिए। तो six seven three six six minus चालीस हजार, तो अब बचा two seven three six six, इतना पैसा बचा हुआ है। ठीक है सर, अब बात किसकी करते हैं, अब बात करते हैं थर्ड ईयर। थर्ड ईयर की, तो चलो लोन अमाउंट देख लेते हैं।
Loan amount two seven three six six into one point one zero eight into one point one zero eight, तो ये आ गया rupees three zero three two one. इतना देना है साहब। फिर आके खड़े हो गए, बोले लाओ पैसे दो, पैसे कुछ आ, और मैं अनुमान लगा रहा हूं थर्ड ईयर में कितना आएगा, साठ हजार आएगा थर्ड ईयर में। Wow, cash inflows rupees sixty thousand. तो बताओ क्या हमारे पास बच गया? यस, कितना पैसा बच गया हमारे पास? इसको क्या नाम दे रहा हूं? Surplus cash at the end of third year minus साठ हजार, तो ये बचा two nine six seven eight. इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है नेट वैल्यू, और एक नाम है, इसको बोला जाता है नेट वैल्यू। क्वेश्चन ये था, क्या इतना पैसा बच गया है? यस, मैं बहुत खुश हूं। और खुश क्यों हूं? मैंने कहा यार जिन लोगों से पैसा लिया था मैंने, किस किस से, इक्विटी से और किस से, डेट से, उनको मैं हर साल देते गया, इंटरेस्ट भी देते गया, हर साल देते गया, हर साल देते गया, और तीन साल बाद सब कुछ दे दिया। क्या इक्विटी वालों को प्रिंसिपल वापस हो गया? हाँ। क्या उनका कॉस्ट भी वापस हो गया है? यस। डेट वाले का जो प्रिंसिपल था क्या वो वापस हो गया है? हाँ। क्या उनका इंटरेस्ट भी वापस हो गया? हाँ। क्या सब कुछ वापस हो गया? हाँ। उसके बावजूद भी मेरा कितना पैसा बच गया? Two nine six seven eight. कितने साल बाद? तीन साल बाद। पर पैसा तो हमको आज लगाना है, पैसा आज लगाना है, तो हमें नेट वैल्यू नहीं चाहिए, हमें चाहिए नेट प्रेजेंट वैल्यू। ये कैश इनफ्लो है मेरे लिए, कब कब का है? थर्ड ईयर का। तो क्या मुझे आज का निकालना पड़ेगा? यस। तो हमें क्या निकालना है? हमें निकालना net present value. Net value नहीं है, नेट प्रेजेंट वैल्यू। ये कैसे निकलेगा? Two nine six seven eight divided by one point one zero eight power three. Present value निकालना हमें, तो two nine six seven eight divided by one point one zero eight, एक बार इक्वल टू, दो बार इक्वल टू, तीन बार equal to, this is rupees Two one eight one eight, ये होता है नेट प्रेजेंट वैल्यू। हालाँकि आप सच्चाई जानते हो कि नेट प्रेजेंट वैल्यू निकालना एक कैलकुलेटर से निकल जाएगा, सिर्फ कैलकुलेटर, इतना सब कुछ जरूरत नहीं है। पर मैं आपको क्यों समझा रहा हूं, मैं आपको इसलिए समझा रहा हूं कि आपको आइडिया तो हो जाए कि आखिर हम कर क्या रहे थे। पहले पहले काम करते थे हम इस तरह से निकालते थे, ठीक है। एक्चुअल में यह है लॉजिक, हालाँकि शॉर्टकट है, आप भी जानते हैं शॉर्टकट है। अब सर शॉर्टकट क्या है वो भी करवा दो। It mean sir हम इसमें क्या हमने सब कुछ पैसा वापस कर दिया? यस, और उसके बावजूद भी हमारे पास इतना पैसा बचा, इसी को क्या बोलते हैं? एनपीवी। तो अगर मैं यहाँ लिख दूं कैलकुलेट एनपीवी, तो कोई कैलकुलेट एनपीवी, ठीक। एनपीवी का मतलब क्या हुआ? एनपीवी का मीनिंग, पर सर हम तो एनपीवी किसी और तरीके से निकालते थे, वो भी मैं सिखा रहा हूं, उसकी चिंता मत करो। पर पहले एनपीवी का मीनिंग लिख लो। NPV means surplus of cash after providing या आफ्टर पेइंग इक्विटी प्रिंसिपल जो साठ हजार लिया था वो वापस किया, इक्विटी कॉस्ट जो चौदह परसेंट था वो, मतलब सर ये कौन सा हो गया, सर ये हो गया साठ हजार रुपये, और ये इक्विटी कॉस्ट कितना, चौदह percent. Debt principal rupees forty thousand और डेट कॉस्ट कितना परसेंट, सिक्स परसेंट। अब सोचो, अब बताओ ये जो आया है टू वन एट वन टू, क्या इसमें डेट वाले का इंटरेस्ट ऑटोमेटिक माइनस हो गया? हाँ भाई, आप अगर इसको टेन पॉइंट एट परसेंट मतलब ऑटोमेटिक माइनस हो चुका है। यस, एंड बैलेंस after 3 years rupees 29678, its present value is rupees 21818। हालांकि हम इस तरह से नहीं निकालते, यही निकालेंगे टू, पर हम किससे निकालते थे? हम निकालते थे शॉर्टकट। वो कैसे निकालते थे? वो बड़ा सिंपल होता था, होता था NPV is equal to PVCI minus PVCO। बस कितना कितना आ रहा है सर, कितना कितना आ रहा है? पचास चालीस साठ, पचास हजार इंटू पहले साल का फैक्टर, चालीस हजार इंटू दूसरे साल का फैक्टर और साठ हजार इंटू तीसरे साल का फैक्टर माइनस एक लाख। यही होता था हमारा। फैक्टर निकाल लेते हैं, one divided by one point one zero eight point nine zero two five point eight one four five point seven three five one, पचास हज़ार into point nine zero two five M plus चालीस हज़ार into point eight one four five M plus और साठ हज़ार into point seven three five one M plus M R C minus एक लाख। आंसर कितना आ गया? Rupees two one eight one one. और यही तो आया था two one, sir eight one eight आया। ठीक है भाई, वो तो क्या है राउंड ऑफ कर रखा ना इसकी वजह से। अच्छा ये तो एक तरीका था, ये कौन सा था? मेथड नंबर टू। पर एक सबसे जो हम इसको फॉलो करेंगे, this is method number three. और हम कैसे निकालेंगे? हम भाई ऐसे निकालेंगे, एनपीवी is equal पहले साल पचास हज़ार divided by one point one zero eight power one plus चालीस हज़ार divided by one point one zero eight power two plus साठ हज़ार divided by one point one zero eight power three minus एक लाख। क्या आंसर यही आएगा? यस, ये तो प्रैक्टिस कर चुका है। सुनो कैसे करते थे, पचास हज़ार divided by one point one zero equal to M plus चालीस हज़ार दो बार इक्वल टू एम प्लस साठ हज़ार एक दो तीन M plus M R C minus एक लाख। आंसर आ कितना आ गया? आंसर आ गया rupees two one eight one eight.
ठीक, मैं फिर से बोल रहा हूँ कि मैंने कैसे किया, ये मैं बार बार नहीं समझाऊंगा। कैलकुलेटर में लिखा पचास हज़ार, एक ही बार लिखना divided by one point one zero eight equal to M plus चालीस हज़ार, दो बार इक्वल टू एम प्लस साठ हज़ार, तीन बार equal to M plus M R C, फिर माइनस एक लाख। क्या कैलकुलेटर में एक ही बार में हो जाएगा? यस। मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा था, ख़त्म करते इस बात को। बस एक बात बताओ, इस एनपीवी का मतलब सुनना, ध्यान से सुनना, क्या इस पचास हज़ार, चालीस हज़ार, साठ हज़ार में से इंटरेस्ट माइनस हुआ था? नहीं। पर जैसे ही मैंने एनपीवी में निकाला तो इसका मतलब समझ रहे हो कि इंटरेस्ट माइनस हो चुका ऑटोमेटिक? यस। और जितना भी देना था इक्विटी डेट, जितना भी लोन था, क्या सबकी सब वापस हो चुका ऑटोमेटिक? हाँ। इसी से तो डिस्काउंटिंग का मतलब ही ये है कि जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल था, अगर किसी से पैसा उठाया भी होगा, हम मान के चलते हैं हमारा पैसा नहीं लगा है, किसी और का, वो तो सब के सब रिकवर हो गया, सब कुछ रिकवर हो गया। ठीक है सर, बात समझ में आ गई। This is NPV. हम क्या फॉलो करेंगे? हम कभी ये फॉलो करेंगे नहीं, ये तो समझा रहा था। हम जो फॉलो करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ ये वाला मेथड फॉलो करेंगे। It means हमारे लिए इंपॉर्टेंट अगर कोई मेथड है तो ये वाला मेथड, हम यही मेथड फॉलो करेंगे। ये जल्दी स्पीड से काम हो जाता है। तो आप तैयार हैं? आगे आने वाले जितने भी क्वेश्चंस हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, सब में यही मेथड से हम एनपीवी निकालेंगे। एनपीवी तो निकालना ही निकालना। ठीक है सर, तो ये था हमारा पॉइंट नंबर थ्री। अब चलते हैं पॉइंट नंबर फोर। हाँ जी बच्चों, तो कितना पॉइंट हो चुका है? फर्स्ट में क्या पढ़ा आपने? Time value. सेकंड में क्या पढ़ा था आपने टाइम वैल्यू के अलावा? सर हमने कॉस्ट ऑफ कैपिटल समझा, ठीक है। फिर क्या समझा? एनपीवी थर्ड में। तो अब लिखोगे पॉइंट नंबर फोर, और पॉइंट नंबर फोर में हम डिस्कशन करेंगे वैल्यूएशन ऑफ सिक्योरिटी।
क्या ये बहुत बड़ा चैप्टर है? हाँ। क्या हम लोगों को डिटेल में पढ़ना है? हाँ, पर थोड़ा सा नॉलेज तो दे सकता हूं इसलिए क्योंकि सिक्योरिटी वैल्यूएशन पढ़ने से पहले हम लोगों को डेरिवेटिव पढ़ना पड़ेगा, तो डेरिवेटिव में भी ये चीजें आएगी, पोर्टफोलियो में भी ये चीजें आएगी, तो थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। कुछ नहीं, एक फॉर्मूला थोड़ा सा समझाना, हल्का सा, डिटेल में आराम से समझें। और वो ये है कि हम लोग शेयर्स खरीदते हैं, वैल्यू निकालना, वैल्यू। सर वैल्यू तो हमको शेयर मार्केट, शेयर मार्केट से वैल्यू पता नहीं लगेगी, शेयर मार्केट से प्राइस पता लगेगी। मान लो जी कोई शेयर है, ये ले लो, ये शेयर है, इसको मुझे खरीदना है, और कौन सी कंपनी का शेयर है? रिलायंस का। तो मैं पता कर रहा हूँ यार रिलायंस का शेयर खरीदना है, तो रिलायंस का शेयर कितने का है मार्केट में? तो मार्केट प्राइस दिखाई जा रही है, market price, current market price कितना रुपए है? मान लो पांच सौ रुपए है मार्केट प्राइस, फाइव हंड्रेड। तो मैं ये सोचूंगा यार कि अगर मैं शेयर खरीदता हूं तो आज मुझे कितने खर्च करने पड़ेंगे? फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड। पर उस शेयर खरीदने से फाइनली मुझे मिलेगा क्या? भाई पैसा तो जा रहा पाँच सौ, पर मिलेगा ना, कुछ ना कुछ तो मिलेगा। और हमारा ये मानना है कि हम शेयर खरीदते हैं तो इनकम के रूप में किस चीज की इनकम होगी? डिविडेंड की इनकम होगी, डिविडेंड। तो डिविडेंड भी तो मिलेगा, आप उसको भी तो देखिए। तो मैं ऐसा करता हूं, जो डिविडेंड मुझे फ्यूचर में मिलेगा, जो डिविडेंड मुझे फ्यूचर में मिलेगा, सर कब तक मिलेगा? मैं मान के चल रहा हूं परपेचुअल, परपेचुअल ये शब्द मैंने यूज किया था टाइम वैल्यू ऑफ मनी में, परपेचुअल मिलेगा। तो बताइए इसकी प्रेजेंट वैल्यू कितनी? जो मुझे शेयर खरीदने से क्या मिलेगा? डिविडेंड। जो डिविडेंड मिलेगा उन सबको अगर मैं जोड़ दूं तो जो आएगा, और मान लो उनको जोड़ने पे डिविडेंड का टोटल अमाउंट आ रहा साढ़े साढ़े चार सौ रुपए, मतलब ये शेयर खरीदने से मुझे चार सौ पचास रुपया मिलने वाला है, लेकिन आज कितना जाएगा? फाइव हंड्रेड। बताओ शेयर खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए? सर जी नहीं खरीदना चाहिए, महंगा है शेयर, और महंगा को हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Over priced. अच्छा सर, ओवर प्राइस्ड, महंगा, it means ये निकालना मुझे, इसको मैं क्या नाम दे रहा हूं? इसको नाम दे रहा हूं मैं वैल्यू, और इसका कंपैरिजन अल्टीमेटली हम शेयर का वैल्यू क्यों निकालते हैं? हमें ये देखने के लिए कि हमें शेयर खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। अच्छा सर, अगर हमारी वैल्यू आती छह सौ रुपए, छह सौ रुपए, छह सौ रुपए, जबकि मार्केट में भी कितने का बिक रहा है? फाइव हंड्रेड का। खरीद लो साहब, शेयर सस्ता है, और सस्ता को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Under priced. Over priced मतलब महंगा है, अंडर प्राइस मतलब सस्ता है।
तो हमें इससे मतलब नहीं है सर, हमें इससे मतलब है। और ये निकलेगा कैसे बेटे, मैं फिर से बोल रहा हूं, जितना बहुत सारे तरीके हैं शेयर की वैल्यू, पर जो मेरे काम की चीज़ है वो मैं आपको समझाता हूं। जो फ्यूचर में डिविडेंड मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू। मान लो सर फ्यूचर में हमारी उम्मीद है कि हमको चालीस चालीस रुपए डिविडेंड मिलेगा, चालीस चालीस रुपए परपेचुअल। अगर परपेचुअल हो तो आप डिवाइड करते हो, मैंने ये बताया हूं क्लास नंबर वन में, डिवाइड करते हो किससे, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न। और रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न मान लो आठ परसेंट है तो आठ परसेंट से डिवाइड करेंगे तो ये क्या जाएगा, वैल्यू, और वैल्यू को हम क्या बोलते हैं, P zero, P zero current market price. याद करो आपने के ई निकालने का कभी एक फॉर्मूला पढ़ा था, D one divided by P zero plus G, ऐसा कुछ पढ़ा था? हाँ सर, हाँ सर याद आ रहा, ऐसे ही मैं कुछ करवाने वाला हूं, ठीक है। तो एक डॉट लगा रहा हूं और लिख रहा हूं value per share P zero is calculated as under in case of no growth. अगर ग्रोथ ही नहीं है तो, तो कैसे निकाला जाता है? निकालने का सिंपल तरीका है, P zero is equal to हमें क्या मिलेगा, डिविडेंड। और बताओ शेयर खरीदोगे तो आज ही डिविडेंड थोड़ी मिलेगा, एक साल बाद, और एक साल बाद के डिविडेंड को बोलोगे अब डी वन, डी वन, अच्छा divided by K required rate of return, ठीक है। इसका मतलब सर अगर ग्रोथ नहीं है तो ये सर ये ग्रोथ क्या है? बेटे एक बात बताओ, डिविडेंड के अलावा मालूम है आपको किस चीज का और फायदा है? Capital appreciation. Sir capital appreciation का मतलब, मतलब साहब मैं अगर कोई शेयर खरीदता हूं तो मुझे डिविडेंड तो मिलेगा। मान लो आज मैंने सौ रुपया का शेयर खरीदा, एक साल बाद मुझे डिविडेंड जो मिलेगा मिलेगा, इसके अलावा शेयर का प्राइस भी तो बढ़ेगा। It means growth भी तो है, आपको वो भी तो देखना है। सर फिर कैसे करेंगे? तो मैं कह रहा हूं कि मान लो, सुनो सुनोगे बेटे ध्यान से, अब अब काम की चीज है, फॉर्मूला डेरिवेशन पे नहीं जा रहा हूं, डेरिवेशन जो करवाऊंगा वो कहां करवाऊंगा, सिक्योरिटी एनालिसिस में। यहां काम की बात सुनोगे। मेरा रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है दस परसेंट, मैं चाहता हूं दस परसेंट, मैं ये चाहता हूं भाई दस परसेंट कि तो मुझे मिलना चाहिए किसी भी हालत में, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कितना, दस परसेंट। तो मैं डिस्काउंटिंग किससे करूंगा, दस परसेंट से। डिविडेंड मिलेगा और जो मिलेगा उसको डिस्काउंटिंग करूंगा दस परसेंट से। लेकिन दस परसेंट आप चाहते हो, यस, और मैं आपसे बोल रहा हूं कि साहब कैपिटल एप्रिसिएशन भी हो रहा है, शेयर का प्राइस भी बढ़ेगा हर साल दो परसेंट से। अच्छा, तो वो दो परसेंट को तो आप हटाइए जो कैपिटल, क्योंकि आप यहां किसको डिस्काउंटिंग कर रहे हो, डिविडेंड को डिस्काउंटिंग कर रहे हो, तो आपका required rate of return no doubt पूरी तरह से दस परसेंट है, पर दो परसेंट तो कैपिटल एप्रिसिएशन है, उसको हटाओ। अगर आप कैपिटल एप्रिसिएशन को छोड़ दो, सिर्फ डिविडेंड डिविडेंड लो, तो अब आपका जो कैपिटल एप्रिसिएशन है दो परसेंट वो तो हो ही रहा है। तो अब आपका जो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है कैपिटल एप्रिसिएशन के अलावा आठ परसेंट ही तो रह जाएगा। It means इस कंडीशन में मैं डी वन को, डिविडेंड को सिर्फ और सिर्फ कितने से डिस्काउंटिंग करूंगा, आठ परसेंट से। नो डाउट मुझे कितना मिल रहा है, दस परसेंट। दस परसेंट में दो परसेंट किस चीज का मिल रहा है, कैपिटल एप्रिसिएशन। वो बाद में डिस्कशन होगा कैपिटल एप्रिसिएशन। डिविडेंड डिविडेंड की बात करो तो डिविडेंड को मैं जो डिस्काउंट करूंगा वो कैपिटल एप्रिसिएशन वाला पार्ट तो मेरे जेब में जाएगा, वो शेयर का प्राइस बढ़ के लास्ट में मुझे मिलेगा, लेकिन डिविडेंड वाले पार्ट को डिस्काउंटिंग करूंगा मैं तो वो ग्रोथ वाला पार्ट हटा के डिस्काउंटिंग करूंगा। इसका मतलब कहना क्या चाहते हो सर? कहना बस मैं ये चाहता हूं, if growth rate is given, then value per share is calculated as under. और ये कैसे निकलेगा? ये ऐसे निकलेगा, P zero is equal to, यहाँ डी वन रहेगा पर डिवाइड अब दस परसेंट से नहीं हुआ क्योंकि ग्रोथ है, तो ग्रोथ हटाकर it means के ई में से क्या माइनस कर दो कि ग्रोथ, और डिस्काउंटिंग कर देंगे। बात आ रही समझ में? सर एक्सप्लेनेशन अच्छे से मिल जाता तो ज़्यादा मजा आएगा। बिल्कुल, आपको पता है इस फॉर्मूले पे, इसी फॉर्मूले पे एक एक घंटे की कम से कम पंद्रह सोलह क्लासेस सिक्योरिटी वैल्यूएशन, और मैं उन पंद्रह क्लासेस में यही फॉर्मूला डिस्कशन करने वाला हूं। अच्छा सर, हाँ, पंद्रह सोलह घंटे पढ़ने वाले जो आपको मैंने अभी दस मिनट में बात किया। सर पंद्रह घंटे में क्या करेंगे? कुछ नहीं करेंगे, इस फॉर्मूले को समझेंगे अच्छे से। ये फॉर्मूला बड़ा इंपॉर्टेंट है। अभी सिर्फ ये फॉर्मूला लिखवा रहा हूं, वजह क्या है लिखवाने की, क्योंकि ये जो मेरा पहला चैप्टर है ना डेरिवेटिव, उसमें यूज होगा, एक छोटी सी जगह यूज होगा, तो कम से कम थोड़ा आइडिया तो हो कि हाँ सर इस तरह से होता है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, डिटेल में डिस्कशन होने वाला है, कहाँ होने वाला है, ये होगा सिक्योरिटी वैल्यूएशन चैप्टर ही सिक्योरिटी वैल्यूएशन, वैल्यू निकाल रहा है। लेकिन यहाँ क्यों समझाया, सिर्फ कभी-कभी एक आध चैप्टर पहले हो गया और उसमें आ गया तो कम से कम डर तो ना रहे। ओके सर, ठीक है सर, तो अभी ये थोड़ा याद टाइप का कर लेंगे क्या? हाँ बस बेटे कुछ समय के लिए, जब तक सिक्योरिटी वैल्यूएशन पे आप आ नहीं जाते। ठीक है सर, और इसका कंपैरिजन किससे करते हैं मालूम है? मार्केट प्राइस, और फिर हम देखते हैं कि ये अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस्ड है। डिटेल में वहां डिस्कशन होगा, तो यहाँ हम टाइम पर पता लगा इसी को मैं समझाने लग गया तो इसमें बहुत ज़्यादा सर हाँ ये डिटेल में समझना है, डिटेल में समझना तो सिक्योरिटी वैल्यूएशन में आओगे। ठीक है सर, ये तो पॉइंट नंबर फोर, इस पे कोई एग्जांपल नहीं करवा रहा हूं क्योंकि हम क्वेश्चन के साथ करेंगे सारी बातें। अब बात करते हैं point number five, concept of standard deviation and probability. Detail में कहाँ डिस्कशन होगा इसका, पोर्टफोलियो का, पर फिर भी स्टैंडर्ड डेविएशन बीच में आएगा तो उसका तो हमको थोड़ा बहुत नॉलेज होना जरूरी है। ठीक है सर, तो अब सुनोगे मेरी बात को बहुत अच्छे से सुनना ध्यान से। आ, अब मैं आपसे कुछ और चीज़ें कर रहा हूँ, काम काम की चीज़ें बिल्कुल ध्यान से समझना मैं जो बोलने जा रहा हूँ। आ, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग सीए लोग, हम लोगों को एडवाइस देते हैं कि कौन सी सिक्योरिटी खरीदना चाहिए, कौन सी सिक्योरिटी नहीं खरीदना चाहिए। ठीक है सर, अब मेरे पास कोई क्लाइंट आया, बोलता मुझे ना साहब रिलायंस के शेयर्स खरीदने हैं, बताओ मैं खरीदूं कि नहीं खरीदूं। मैंने कहा ठीक है, मैंने कहा खरीद लो। बोले ऐसे खरीद लो बोलने से काम नहीं चलेगा, बता सकते हो ये रिलायंस मुझे अगले साल कितना परसेंटेज कमा कर देगा? मतलब मैंने कहा कहना क्या चाहते हो? बोले मैं रिटर्न चाहता हूँ, कितना रिटर्न मिलेगा।
और वो भी सुनो पास्ट का नहीं फ्यूचर का। इसको फ्यूचर के रिटर्न को हम बोलेंगे एक्सपेक्टेड रिटर्न। मैंने कहा ठीक है, वो मैं बता दूंगा। अब मैं बताऊं कहां से कि रिलायंस कितना कमा कर देगा। क्या मैं फ्यूचर का अनुमान लगा सकता हूं? हाँ। किसको देखकर? पास्ट को देखकर। हमने पूरे एसएफएम में यही चलेगा कि पास्ट को देखकर फ्यूचर में। तो मैं रिलायंस के चार पांच साल का रिटर्न देख लूंगा कि यार पांच साल में कितना कमाया, पांच साल में किसी साल दस परसेंट कमाया होगा, किसी साल पंद्रह परसेंट कमाया होगा, किसी साल बारह परसेंट कमाया होगा। एक एग्जाम्पल से समझते हैं ना। हाँ सर, एग्जाम्पल, ईयर और रिटर्न, ईयर वन में बीस परसेंट की कमाई हुई थी, ईयर टू फिफ्टीन परसेंट, ईयर थ्री कितना ले लें सर ट्वेल्व परसेंट, ईयर फोर एटीन परसेंट और ईयर फाइव twenty five percent. Calculate calculate expected return and risk. Sir कहना क्या चाहते हो? क्लाइंट मुझसे ये पूछ रहा है कि रिटर्न रिलायंस का फ्यूचर में कितना मिलेगा, और मेरा ये मानना है जो पास्ट में मिला है वही फ्यूचर में मिलेगा। तो मुझे ये रिलायंस के पिछले पाँच साल के रिटर्न मालूम है, ट्वेंटी, फिफ्टीन, ट्वेल्व, एटीन, तो मैं इसी का एवरेज करके बता दूंगा ना। एवरेज करो बेटे, एवरेज कैसे करते हो? This divided by five, twenty plus fifteen plus twelve plus eighteen plus twenty five divided by five, eighteen percent on an average. तो मैंने क्लाइंट से बोल दिया कि साहब ऐसा है कि एटीन परसेंट कमाओगे, तो बोलते पक्का एटीन परसेंट कमाएंगे कि एवरेज कर लिया आपने? हाँ, एवरेज रिटर्न का मतलब क्या समझते हो, पास्ट का कि फ्यूचर का? सर एवरेज का मतलब पास्ट का नहीं, पास्ट का तो ये है, एवरेज का मतलब फ्यूचर का, on the basis of past data, past data. तो मैंने एवरेज कर लिया, मैंने कहा एटीन परसेंट। बोले कैसे निकाला? मैंने कहा ऐसे निकाला, पिछला देख के। तो बोले पिछला कब एटीन कमाया था? बस फोर्थ ईयर में एटीन कमाया था।
ज्यादा भी तो हुआ था, कम भी तो हुआ था, किसी साल कम भी हुआ, किसी साल ज्यादा भी हुआ, तो क्या पक्का 18 मिलेगा फ्यूचर में कि डेविएशन हो सकता है? मैंने कहा सर डेविएशन हो सकता, मैं कैसे बोल दूं कि 18% मिलेगा? ऑन एन एवरेज 18% मिलेगा, एक्सपेक्टेड है, लेकिन 18% से ऊपर भी जा सकता है साहब, 18% से नीचे भी जा सकता है, दिस इज डेविएशन। तो वो मुझसे पूछ रहा अच्छा ऊपर कितना जा सकता, नीचे कितना जा सकता? मैंने कहा ठीक है ये मैं बताता हूं, इसको बोला जाता है, ये भी कहां से बताऊंगा, फिर से कोशिश करता है। क्लाइंट मुझसे क्या पूछ रहा कितना मिलेगा, मैंने बताया 18%। फिर पूछ रहा अच्छा 18% मिलेगा क्या, मैंने कहा हाँ 18% मिलेगा। तो बोले पक्का 18? मैंने कहा पक्का नहीं, वेरी हो सकता है, थोड़ा सा ज्यादा भी हो सकता है साहब, थोड़ा सा कम भी हो सकता है। बोले कितना? मैंने कहा ये भी मैं पास्ट को ही देख के बताऊंगा कि पास्ट में जितना डेविएशन हुआ है वही फ्यूचर में होगा। मतलब सर एवरेज डेविएशन, हाँ, पर एवरेज डेविएशन नहीं बोलते हम, इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग याद है, स्टैंडर्ड, हाँ सर पहले से सेट होता है, वही तो जो पहले हुआ वही फ्यूचर में होगा, इसलिए उसका नाम है डेविएशन है स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड का मतलब एक्सपेक्टेड डेविएशन नहीं कर रहा हूं मैं, जो पास्ट में हुआ वही फ्यूचर में भी होगा। ये कैसे निकाला जाता है ये मैं आपको समझा देता हूं। तो मुझे डेविएशन को ही क्या बोलते हैं, रिस्क, वही मैं आपको समझा रहा हूं कि साहब कुछ परसेंट, सपोज स्टैंडर्ड डेविएशन आया 4%, तो मैं कह-, मैं कहूंगा क्लाइंट सुनो सुनो, वैसे तो 18% मिलेगा पर 4% ऊपर भी हो सकता है, मतलब 22% भी मिल सकता है या 14% भी मिल सकता है। वो डेविएशन मुझे निकालना पड़ेगा। वो कैसे निकाला जाता है, तो वो ना टेबल बनाया जाता है और टेबल के थ्रू निकाला जाता है। समझा रहा हूं, एक टेबल बनेगा, calculation of expected return and risk, ठीक है, ओके। इसके बाद क्या होगा, कॉलम खींच लेते हैं। टेबल बना रहा हूं, ये टेबल की यूज होने वाली है। सबसे पहले क्या जाएगा, ईयर, तो यहां लिखेंगे सबसे पहले हम ईयर। उसके बाद क्या लिखेंगे, उसके बाद लिखेंगे एक्स। तो बताओ कितना ईयर है सर, 1 2 3 4 और सर 5। बहुत अच्छे।
बताओ रिटर्न कितना कितना है? सर रिटर्न 20, 15, 12, 18, 25, 20, 15, 12, 18, 25, 20, 15, 12, 18 और 25। ठीक, अब इन सबको जोड़ देते हैं। एक्स का मतलब रिटर्न, अगर इनको मैं ऐड करता हूं तो कितना होगा? 20 प्लस 15 प्लस 12 प्लस 18 प्लस 25, तो ये हो गया 90 परसेंटेज। पर मुझे एवरेज निकाला, इसको वैसे बोलेंगे क्या समेशन ऑफ एक्सटेंशन मत लेना, एवरेज ही करने हैं। एवरेज को हम क्या बोलते हैं, X bar is equal to 90 divided by 5 is equal to 18%। Average ही किया और एवरेज को हमने नाम दिया mean, X bar is equal to 18%। ठीक है, इसका मतलब क्या बोल रहा है, हम क्लाइंट से बोल रहे हैं साहब क्लाइंट सुनो कि अगर आप रिलायंस के शेयर खरीदोगे तो 18% रिटर्न कमाओगे। और ये कैसे निकाला, पास्ट को देखते हुए। अब क्लाइंट पूछ रहा है डेविएशन हो सकता है कि नहीं, कम भी मिल सकता है ज़्यादा, बोले कितना, मैंने कहा ये मैं बता देता हूं, ये भी तो मैं पास्ट को ही देख के करूंगा। It means अब मैं क्या करूंगा, x minus x bar, x minus x bar, ये कैसे किया जाता है सुनोगे। मैं क्या बोल रहा था, कितना मिलेगा, तो मैं कितना मिलेगा बेटे, मैं बोल रहा हूं 18, पर किसी साल 20 भी तो मिला है, मतलब 2% ज्यादा हुआ है। सर किसी साल 15 भी तो मिला हुआ है, मतलब 3% कम भी तो हुआ, तो मुझे वो डेविएशन निकालना है। और डेविएशन कैसे निकालोगे, ये है एक्स और ये है एक्स बार। कैलकुलेटर उठाओगे, बिल्कुल ध्यान से कैलकुलेटर से कैसे करोगे, 20 माइनस 18 तो कितना आ गया 2, 15 is equal to minus 3, 12 is equal to minus 6, 18 is equal to 0, 25 is equal to 7। Please calculator चलाना सीख लीजिए, प्लीज कैलकुलेटर। सर हमें तो आता, बेटे नहीं आता, मैं फिर से बोल रहा हूं, मैंने कैसे किया सुनो, मैंने क्या किया, कैलकुलेटर बेटे कैलकुलेटर की जरूरत पड़ेगी पोर्टफोलियो में बहुत ज्यादा। 20 माइनस 18 is equal to किया, ठीक, फिर 15 इज इक्वल टू किया, ठीक, फिर 12 इज इक्वल टू किया, ठीक, फिर 18 इज इक्वल टू किया, ठीक, और फिर 25 इज इक्वल टू किया। It means मैंने बार बार 18 माइनस नहीं किया, बार बार 18 माइनस नहीं किया, मैं फिर से बोल रहा हूं, 20 माइनस 18 किया तो आया 2, फिर 15 इज इक्वल टू कर दिया minus 3, 12 is equal to कर दिया minus 6, 18 is equal to किया 0, 25 is means already जो 18 है ना वो सेव हो जाता आपके कैलकुलेटर।
ठीक है सर, बात समझ में आ गई। मैंने कहा हाँ। अब सुनोगे सुनोगे, अब इंपॉर्टेंट है, अब सुनना ध्यान से। अब मैं इन सबको जोड़ दूंगा और जोड़ने पे मान लो आ गया, जोड़ सबको जोड़ा तो आ गया मान लो बारह, बारह नहीं दस, सबको ऐड किया, अभी ऐड कर नहीं रहा हूं, क्यों नहीं कर रहा हूं बाद में, सबको ऐड किया तो मान लो आ गया टेन परसेंट डेविएशन सबको जोड़कर। पर ये कितने साल का है, टोटल पांच साल का, तो डिवाइड बाय क्या करूंगा फाइव, तो आंसर कितना आएगा two percent. This is standard deviation. और मैं बोलूंगा कि क्लाइंट आपको रिटर्न मिलेगा एटीन परसेंट, लेकिन साहब स्टैंडर्ड डेविएशन है दो परसेंट, इसका मतलब दो परसेंट ऊपर भी हो सकता है, दो परसेंट नीचे भी हो सकता है, आपको ट्वेंटी परसेंट भी मिल सकता है, आपको सिक्सटीन परसेंट भी मिल सकता है। बोले पक्का? मैंने कहा ये भी पक्का नहीं, ये भी मैंने एवरेज करके निकाला है। ठीक है, ओके सर। तो सर ऐड करें क्या? चलो ऐड करते, कितना आया two minus three minus six plus seven, ओहो जीरो आ गया। ओहो सर ये जीरो, बेटे ये जीरो हमेशा आएगा। अच्छा सर तो टाइम पास क्यों कर रहे थे? बेटे टाइम पास, अब खुद सोचो जीरो क्यों आ रहा है? जीरो इसलिए आ रहा है क्योंकि आपने निकाला मीन एक्स बार, और एक्स बार कितना एटीन। अब इसमें से कुछ चीजें क्या होगी, एवरेज मीन का मतलब समझ रहे हो, एक्स बार का मतलब बीच का, तो कुछ चीजें प्लस होगी और कुछ चीजें माइनस होगी, और अब प्लस माइनस दोनों को जोड़ोगे तो जीरो ही तो आना है भाई। ओहो ये बात है क्या? हाँ जी। और प्रॉब्लम क्या है, ये माइनस का साइन, प्रॉब्लम बस यही है ना, इस माइनस को साइन को हटाना है, तो फिर हमें क्या करना पड़ता है, स्क्वायर, स्क्वायर करेंगे। अब ठीक है, अब करो टू इंटू टू कितना हो गया फोर, और यहां क्या आएगा नाइन की माइनस नाइन, नाइन, क्योंकि minus three into minus three कितना हो जाएगा नाइन, और ये कितना आ जाएगा थर्टी सिक्स, और ये कितना आ गया जीरो, और ये कितना आ गया फोर्टी नाइन। क्या हट गया? हाँ, thank God. Sir square कर रहे हो, स्क्वायर कर रहे हो तो फिर क्या सर, फिर इसको आप स्क्वायर रूट भी करेंगे? हाँ जी, फिर स्क्वायर रूट कर देंगे। स्क्वायर क्यों किया? क्योंकि माइनस का साइन था। स्क्वायर रूट कर दूंगा क्योंकि माइनस स्क्वायर को मुझे हटाना। अब जोड़ सकते हो, और जोड़ोगे तो कितना आएगा four plus nine plus thirty six plus forty nine, तो ये आ गया नाइन्टी एट। हालांकि इसको क्या बोला जाता है नाइन्टी एट। अभी क्या करना पड़ेगा, divided by five, ninety eight divided by five, तो बोलो कितना आया, सर ये आया 19.6%, ठीक, 19.6 ले लो, ठीक है, परसेंटेज स्क्वायर होगा तो अभी आप झेल नहीं पाओगे। 19.6, इसको मालूम है क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है वेरिएंस, वेरिएंस, ओके। पर मुझे क्या चाहिए? स्टैंडर्ड डेविएशन। तो क्योंकि इसमें क्या लगा है, स्क्वायर लगा है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट 19.6 का स्क्वायर रूट कर दीजिए, तो ये आ गया 4.43% अप्रॉक्स। इसको क्या बोला जाता है? This is standard deviation. समझाऊं सर? पहली Class में ये सब कुछ झेलना पड़ेगा कि मेरी बात समझ लो, सब कुछ झेलना नहीं है, पर स्टैंडर्ड डेविएशन आए तो मीनिंग तो पता है कि क्या है करके, बाकी निकाला कैसे जाता वो तो मैं आपको सिखा दूंगा आराम से। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट करके एक चैप्टर है और करीब 40 क्लासेस है, और उन 40 क्लासेस में हमें यही पढ़ना है। पर स्टैंडर्ड डेविएशन शब्द यूज होगा, और कहाँ होगा ये शब्द यूज? ये शब्द यूज होगा आपके डेरिवेटिव में। तो वो शब्द यूज होने वाला ना, उसके लिए मैं ये डिस्कशन कर रहा हूँ कि यार हमको नॉलेज तो है कि स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है। फिर से एक बार डिस्कशन कर लूँ। यस, सबसे पहले एक्सपेक्टेड रिटर्न कुछ नहीं है सर, एवरेज है। क्या डेविएशन समझ में आया? सर आ गया। स्क्वायर क्यों किया? क्योंकि सर माइनस में है, उसको हटाना पड़ेगा, नहीं तो टोटल जीरो आ जाएगा, इसलिए आपने क्या कर दिया सर, स्क्वायर कर दिया। बिल्कुल। अब स्क्वायर किया क्योंकि ये 5 साल का, तो डिवाइडेड बाय क्या किया, 5, तो ये जो है इसको बोलते हैं वेरिएंस। पर इसको हमको स्क्वायर रूट करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट किया तो कितना आ गया, स्टैंडर्ड डेविएशन 4.43%। तो बोलो क्या बोलोगे क्लाइंट से? क्लाइंट से बोलेंगे क्लाइंट साहब 18% रिटर्न मिलेगा, लेकिन 4% ऊपर भी हो सकता, 4% नीचे भी हो सकता। 4% बोल रहा हूं, 4.43 आया, ठीक है, मैं रफली 4% बोल रहा हूं। हालांकि इसका एक फॉर्मूला है, मैं फॉर्मूले पे आ जाता हूं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है स्टैंडर्ड डेविएशन का एक फॉर्मूला है। स्टैंडर्ड डेविएशन को ऐसे लिखते हैं, याद है? हाँ sir, standard deviation of X का फॉर्मूला है square root summation of x minus x bar square divided by N. ये क्या है? ये सर सम है, सम किसका? X minus x bar square का सम है, सम, इसको सम बोला जाता है, total x minus x bar square, ये सब टोटल डिवाइडेड बाय 5 कर देंगे। अच्छा सर ये फॉर्मूला है, जरा जल्दी जल्दी बताओ कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। स्क्वायर क्यों किया, एक्स माइनस एक्स बार क्यों किया? क्योंकि डेविएशन। जब इनका सम कर रहा था तो टोटल क्या आ रहा था, जीरो, इसलिए मजबूरी में मुझे क्या करना पड़ा, स्क्वायर। जब कर दिया स्क्वायर, सबको टोटल किया, पर ये टोटल कितने साल का, 5 साल का, इसलिए डिवाइडेड बाय ईयर से किया तो 1 साल का आ गया। और इसका स्क्वायर रूट क्यों किया, क्योंकि स्क्वायर किया था मजबूरी में। ओके सर, तो अगर मैं कहता हूँ ये आ रहा है कितना सर, ये आया 98 डिवाइडेड बाय कितना, 5। सर आंसर कितना आया था, 4.43%। This is standard deviation of X. ठीक है, एच डी समझ में आया? यस सर, यहाँ थोड़ा बहुत लिखवा देना एच डी का मीनिंग क्या है, थोड़ी सी बात लिखवा देता हूँ। Suppose expected return is equal to 18% and standard deviation is equal to 4%। लिखवाने के लिए लिख रहा हूँ बस। It means company will provide return 18% but it may deviate by 4%, that is 18 plus minus 4%, मतलब 22% रेंज दे रहा हूँ, 14%, 14% से 22% के बीच में हो सकता है। ठीक है जी, एच डी का मतलब समझ में आया आपको? हाँ सर, थोड़ा बहुत मतलब हमको समझ में आ गया। तो आपको ये मुझे क्या समझाना, मुझे समझाना कॉन्सेप्ट ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन है क्या। डिटेल में कैलकुलेशन कहाँ पढ़ना है सर जी, आपको पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में पढ़ना, पर थोड़ा बहुत आइडिया तो होना जरूरी है। सर एक एग्जांपल और करते हैं। हाँ जी, एक एग्जांपल, क्योंकि उसमें भी कुछ खास बात है। एग्जाम्पल, अब जो क्लाइंट है ना, क्लाइंट वो क्या बोल रहा है, अब सुनना ध्यान से। वो मुझसे ये बोल रहा है कि साहब साहब साहब, या पास्ट को छोड़ो, फ्यूचर के बेसिस पे बताओ ना, पास्ट के बेसिस पे। मैंने कहा और एक तरीका है, और तरीका क्या है? मैंने कहा ऐसा है कि रिलायंस कितना कमा कर देगा अगले साल, वो डिपेंड करता है इकोनॉमी पर। अच्छा हाँ, और आपको क्या लग रहा है इकोनॉमी क्या होने वाला है? सर कोविड नाइन्टीन की वजह से इकोनॉमी रेसेशन हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगी। कुछ लोग ऐसे सोच रहे होंगे, कुछ लोग ऐसे सोच रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन तो अब खत्म होने वाला है, तो अब तो बूम। अच्छा, कुछ को ऐसा लग रहा है मार्केट में खूब बढ़ेगा और रिलायंस भी बढ़ेगा। अगर कुछ लोगों ऐसे सोच रहा इकोनॉमी रेसेशन में जाने वाला तो रिलायंस क्या कोई भी कंपनी सब रेसेशन में। और कुछ लोग तो कुछ सोच ही नहीं रहे, बोलता जैसा चल रहा है वैसा चलेगा। मतलब अब मैंने क्या किया, मैंने सर्वे करवाया, मैंने नहीं करवाया, बड़ी बड़ी कंपनी सर्वे करवाई कि इकोनॉमी क्या होने वाली है। कितने लोगों के बीच में सर्वे किया करवाया? एक हजार लोगों के बीच में। इकोनॉमी का क्या हाल होने वाला है। चलो जी, एक फॉर्म दिया गया और उसमें टिक करना था कि इकोनॉमी बूम या फिर रेसेशन या फिर नॉर्मल। कितने लोगों के बीच में सर्वे है? एक हजार। तो चार सौ लोगों ने कहा इकोनॉमी बूम और तीन सौ लोगों ने चार सौ, तीन सौ, उसको थोड़ा कम ज्यादा करता हूं, सौ लोगों ने कहा इकोनॉमी रेसेशन और पाँच सौ लोगों ने कहा कि नॉर्मल जाएगा भाई, कोई दिक्कत नहीं। कितने लोगों के बीच में सर्वे करवाया है? टोटल मिलाकर एक हजार। पहला क्वेश्चन, कितने प्रतिशत लोगों का ये कहना, कितने परसेंटेज लोगों का ये कहना है कि इकोनॉमी बूम होगा? सर चालीस परसेंट लोग, चालीस परसेंट लोग। कितने लोगों का ये कहना है कि इकोनॉमी रेसेशन? सर दस परसेंट लोग कह रहे हैं कि रेसेशन होगा। और कितने लोगों का कहना है कि नॉर्मल? सर फिफ्टी परसेंट लोगों का कहना है कि इकोनॉमी नॉर्मल रहेगा। परसेंटेज को हम ऐसे लिख सकते हैं कि point four, point one, point five. Yes, तो इसको हम परसेंटेज ना देके इसको हम क्या नाम दे सकते हैं? प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी। इकोनॉमी बूम रहेगा इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है? Point four. इकोनॉमी रेसेशन होगा इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है? Point one. इकोनॉमी नॉर्मल होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? Point five. और इकोनॉमी के हिसाब से किसका रिटर्न डिसाइड होगा? रिलायंस का। और हमारा ये मानना है अगर इकोनॉमी बूम रहेगा, सब बढ़ेंगे, तो रिलायंस भी अच्छा कमा कर देगा। और कितना परसेंट? Twenty five percent.
और रेसेशन में रिलायंस भी डूब जाएगा, सिर्फ पाँच परसेंट ही कमा कर देगा, और नॉर्मल में एक पंद्रह परसेंट कमा कर देगा। मतलब रिलायंस की रिटर्न कितनी मिल सकती है? पच्चीस परसेंट में मिल सकती है, और पच्चीस परसेंट मिलने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? पॉइंट फोर, प्रोबेबिलिटी का टोटल वन होगा। पाँच परसेंट भी मिल सकता है सर, और पाँच परसेंट मिलने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? पॉइंट वन, और पंद्रह परसेंट भी मिल सकता है, पंद्रह परसेंट मिलने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? पॉइंट फाइव। अब सामने वाला मुझसे क्लाइंट पूछ रहा है कि सर रिटर्न कितना आएगा, बताओ ना रिटर्न कितना मिलेगा रिलायंस से। मैंने कहा सर ऐसा है कि पच्चीस परसेंट भी मिल सकता है, पाँच परसेंट भी मिल सकता है और पंद्रह परसेंट भी मिल सकता है। पच्चीस परसेंट मिलने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फोर, पांच परसेंट की पॉइंट वन, पंद्रह पर-, बोले सुनो सुनो सुनो, आप एक, एक बोलो ना यार, एक एवरेज बोलो, एवरेज। मैंने कहा अब एवरेज डिवाइडेड बाय एन करके नहीं होगा, अब मालूम है एवरेज क्या होगा, आपस में मल्टीप्लाई होगा। It means अब एवरेज ऐसा होगा twenty five into point four, five into point one और पंद्रह इंटू पॉइंट फाइव। अब बताओ कि क्या प्रो-, कितना रिटर्न मिलेगा, twenty five into point four M plus, मैंने कहा अठारह परसेंट मिलेगा सब रिटर्न, ऑन एन एवरेज अठारह परसेंट मिलेगा। बोले पक्का है कि अठारह? मैंने कहा नहीं अठारह से ऊपर भी हो सकता नीचे भी हो सकता साहब। बोले अच्छा ऊपर, मैंने कहा सुनो अगर, अगर बूम रहा तो ऐसा कि आपको पच्चीस भी मिल सकता और ऐसा है कि पंद्रह भी मिल सकता। बोले कितना डेविएट हो सकता है ये बता दो। It means क्या काम वैसे ही करना है? हाँ, पर इस बार बेस किसको लिया, प्रोबेबिलिटी को। सेम एग्जांपल मैं यहां लिखता हूं ना तो आपको समझ में आ जाएगी। इस बार मैं पास्ट ईयर्स को देखकर बात नहीं कर रहा हूं। It means अब क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, इस बार ईयर ना देकर आपको क्या दे देगा, प्रोबेबिलिटी। और प्रोबेबिलिटी कितना दे दिया, zero point four, zero point one और जीरो पॉइंट फाइव। और रिटर्न पच्चीस, पाँच और पंद्रह। और आपसे बोलेगा calculate expected return and standard deviation. तो अभी क्या करना पड़ेगा, फिर से क्या टेबल बनाएंगे, यस, और वैसे ही टेबल बनेगी जैसे अभी हम बना रहे थे।
सर स्टैंडर्ड डेविएशन को रिस्क बोलते हैं? यस। हमारे एसएफएम में रिस्क का मतलब ये नहीं है कि डाउन चला जाएगा, फ्लक्चुएशन होगा। अगर मैं चार परसेंट का फ्लक्चुएशन अठारह परसेंट रिटर्न मिलेगा, पर चार परसेंट ऊपर भी हो सकता है, चार परसेंट, ये मेरा रिस्क कहलाएगा। स्टैंडर्ड डेविएशन मतलब रिस्क। ओके सर, तो यहां जाएगा calculation of expected return and standard deviation. फिर से कॉलम खींचते हैं, इस बार यहाँ ईयर ना होकर यहाँ क्या आएगा, यहाँ आएगा प्रोबेबिलिटी। और प्रोबेबिलिटी कितनी कितनी है जरा देखो, four one five, zero point four, zero point one, zero point five. ठीक है सर, और क्या जाएगा यहाँ, एक्स जाएगा। एक्स का मतलब क्या हो गया, एक्स का मतलब हो गया आपका रिटर्न बी पच्चीस पाँच पंद्रह, पच्चीस पाँच पंद्रह। तो सर एक्स बार करना पड़ेगा। एक्स बार आप ऐसे नहीं निकलेगा, डिवाइडेड बाय थ्री नहीं कर सकते, आपको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। उसको आप क्या बोलते हो, पी एक्स। पी एक्स अगर मैं पी का एक्स के साथ मल्टीप्लाई करूं तो करते कितना आ रहा चेक कर लेते, पच्चीस into point four ten, five into point one zero point five और पंद्रह into point five seven point five. तो टोटल कितना आ गया, ये जो आया इसका नाम रहेगा एक्स बार और कितना आ गया एटीन परसेंट। पर फिर वही, क्या एटीन परसेंट मिलेगा पक्का? नहीं मिलेगा, पच्चीस भी मिल सकता है साहब, पंद्रह भी मिल सकता है और पांच भी मिल सकता है। It means अब मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे डेविएशन निकालना पड़ेगा, एक्स माइनस एक्स बार। तो कैसे निकालोगे, दस माइनस अठारह मत करना, पच्चीस minus eighteen, twenty five minus eighteen, तो ये आ गया seven, five is equal to minus thirteen और पंद्रह is equal to minus three. जब आप इसका एवरेज करोगे तो आंसर क्या आएगा, जीरो। कीजिए एवरेज। और आप एवरेज कैसे कर रहे हो सर, हम एवरेज कैसे कर रहे हैं, हमको तो आता है डिवाइडेड बाय थ्री। मैं फिर से बोल रहा हूँ डिवाइडेड बाय थ्री एवरेज नहीं होगा अगर प्रोबेबिलिटी दिया है तो। It means अब एवरेज कैसे होगा, सात का डेविएशन हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है, पॉइंट फोर।
अच्छा माइनस थर्टीन भी डेविएशन हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है? Point one plus minus three deviation हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है? पॉइंट फाइव अब करो मल्टीप्लाई सात into point four M plus thirteen minus का साइन। सुनो इसको कैसे सर, इसको कैसे करेंगे बेटे, इसको चाहो तो एम माइनस में डाल दो, चाहो तो और सुनो सात into point four M plus कर दिया थर्टीन, और इस पे माइनस का साइन लगाना है तो माइनस का साइन कैसे लगेगा, आपके कैलकुलेटर में प्लस आब्लिक माइनस होगा। हाँ सर उसको दबा दिया तो देखो माइनस का साइन आ गया automatic, into point one M plus, फिर थ्री और फिर माइनस का साइन लगाया into point five M plus M R C, answer zero ही आना है। ओके सर, तो एवरेज ऐसे किया जाता। हाँ भाई हाँ। तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, अब मुझे करना पड़ेगा square, x minus x bar square. तो बोलो ये कितना आ गया, फोर्टी नाइन और thirteen into thirteen, thirteen into equal to कर लेना वन सिक्सटी नाइन, और ये क्या आ गया नाइन हो गया ना सर। हाँ सर अब डिवाइडेड बाय थ्री कर ले बेटे, नहीं कर सकते ना, प्रॉब्लम तो यही है। एवरेज ऐसे नहीं होगा, एवरेज कैसे होगा, एवरेज बेटे ऐसे होता है। अब x minus x bar square into probability. अच्छा सर, जब जब भी प्रोबेबिलिटी दिया रहेगा डिवाइडेड बाय थ्री नहीं कर सकते। Forty nine into point four, nineteen point six, one sixty nine into point one, sixteen point nine, nine into point five, four point five. अब करो टोटल, तो nineteen point six plus sixteen point nine plus four point five, तो ये आ गया सर फोर्टी वन। इसको अब डिवाइडेड बाय थ्री तो होना नहीं है, तो इसका नाम क्या रहेगा, इसका नाम रहेगा वेरिएंस। और हमें क्या निकालना, हमें निकालना स्टैंडर्ड डेविएशन, तो इसको क्या करना पड़ेगा, फोर्टी वन का स्क्वायर रूट, तो कितना आ गया six point four zero percent. This is standard deviation. हालांकि ना मुझे यहाँ कैलकुलेशन करवाना ही नहीं चाहिए, आपको पता ना, आपको ऐसा लग रहा होगा पता नहीं क्या पढ़ रहा है, ज़रूरत नहीं है ज़्यादा सोचने की। सोचने की ज़रूरत बस इतनी है स्टैंडर्ड डेविएशन का मीनिंग क्या है, बस, और कुछ मत सोचो। अच्छा सर, सर स्टैंडर्ड डेविएशन का मीनिंग क्या हुआ? स्टैंडर्ड डेविएशन का मीनिंग है कि आपकी जो रिटर्न है वो डेविएट हो सकती है, बस। कैलकुलेशन इंपॉर्टेंट है ही नहीं आपके लिए यहां इस लेवल पे। क्यों? क्योंकि जब पोर्टफोलियो पढ़ोगे तो हद हो गई, चालीस क्लासेस में मैं यही काम करूंगा।
अच्छा, मैं सिर्फ उस टॉपिक में, जैसे प्रॉब्लम क्या हो रही, पढ़ाते वक्त टीचर को बड़ी दिक्कत होती है साहब, डेरिवेटिव में आ जाता है स्टैंडर्ड डेविएशन, और बच्चे बोलते हैं सर ये क्या चीज़ है, इसलिए मैं यहाँ समझाते हुए चल रहा हूँ कि पहली क्लास है बेसिक ऑफ फाइनेंस, इसमें समझ लो कि ये शब्द आ सकता है, ये शब्द आ सकता है, हर चैप्टर में ये शब्द आ सकता है, बस उन शब्दों का मतलब आना चाहिए, बाकी तो फिर मैं क्लास में संभाल लूंगा और आप भी संभाल लोगे। ठीक है सर। सर मतलब ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है एचडी मतलब क्या होता है, that's it. बहुत हो गया, आज की क्लास थोड़ी सी लंबी चली गई सर, पिछली क्लास भी ऐसी गई थी। हाँ भाई, बेसिक ऑफ फाइनेंस थोड़ा सा बीच में, तो अभी कितना पॉइंट तक कर चुके हैं हम लोग, देख ले कि एक बार कितना पॉइंट हो चुका है हमारा। Sir concept of standard deviation के पांच पॉइंट हो चुके हैं सर, पांच पॉइंट्स और बाकी है, तो दो क्लास और लगेगी, कम से कम दो क्लासेस तो लगना ही लगना है। दो क्लास के बाद फिर हमारा मेन आ जाएगा, CA Final SFM हमारा स्टार्ट हो जाएगा। हम काफ़ी कुछ, हाँ हमें याद हो जाएगा, हाँ जी ये था एचडी, ये मैं बोलूँगा, फिर स्टैंडर्ड डेविएशन आपको समझ में आएगा, मैं बोलूँगा फ्यूचर वैल्यू आपको, मैं बोलूँगा प्रेजेंट वैल्यू, तो ये चीज़ें समझ में आनी चाहिए, तभी आगे मजा आएगा। ठीक है, तो आज के लिए बहुत है, thank you, bye bye.